सब्सक्राइब कीजी फिनॉमनल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजी और देखें टेक वीडियो सबसे पहले नमस्कार दोस्तों फिनॉमनल गुरुजी यूट्वीब चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप DSLR जैसे वीडियो रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो आप किस तरीके से कर सकते हैं अपने स्मार्टफोन से आज की इस वीडियो में कंपलेट डेटल बताने वाले हैं तो जल्दी से वीडियो को लाइक करतीजे और वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों आपके पास कोई भी Android स्मार्टफोन है जिसमें आपको पोट्रेट मोड का उप्शन देखने को मिल जाता है जैसा कि आप जानते हैं पोट्रेट वीडियो का उप्शन बहुत ही कम स्मार्टफोन में देखने को मिलता है लेकिन दोस्तों अगर आपको portrait photo का option मिल रहा है तो भी आप यहाँ पर DSLR जैसी यहाँ पर video recording कर सकते हैं तो उसके लिए करना क्या होगा आपको उसके लिए दो app की जरूत होगी पहला जो app है screen recorder अगर built-in screen recorder है तो आप उसका use कर सकते हैं अपने smartphone से नई तो आप manually कोई भी screen recorder install कर सकते हैं दोस्तों और उसका use कर सकते हैं screen recorder को दोस्तों आपको on करना है और अपने smartphone में से camera को on कर देना है simply आप camera वाली app को on करेंगे और portrait mode को set कर देंगे इसके बाद portrait mode का option जो है as it is रहेगा दोस्तों इसके बाद आपको screen recording का record button को press कर देना है जिससे recording स्टार्ट हो जाएगी और आपको जो भी record करना है आपको record कर लेना है वीडियो से इसके बाद दोस्तों आप stop कर देंगे और video file रहेगी उसको crop कर देंगे तो इस तरीके से आप videos को बना सकते हैं दोस्तों DSLR जैसे तो दोस्तों मिलते हैं next video में तब तक के लिए Hashtag Phenomenal Guru